नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज के इस एपिसोड में Jaiprakash power associates, Jaiprakash associates stock को डिस्कस करेंगे। लास्ट टाइम इस स्टॉक में इसके एनसीएलटी वाले न्यूज़ को ट्रेंड होते दिखा। हमने कई बार एक ही बात को रिपीट करा कि मैं स्ट्रिंगली बुलिश हूँ, लेकिन किसको लेकर के? jp power को लेकर के। एसोसिएट्स तो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है और हमेशा हमने हमारे निगेटिव व्यूज को ही शेयर करे। अगेन एक झटका इस स्टॉक में इसके शेयर होल्डर को लगते हुए दिखा है, तो क्या न्यूज़ है, आगे के क्या ट्रेंड है, इसको समझे। इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से Account Opening करें और वीडियो पसंद आए तो दोस्तों में जरूर शेयर करेंगे। यहाँ एक खबर दिख रही है, शायद मैंने आपको बताया था कि, अ, jp associates को एनसीएलटी के, अ, के लिए जो आवेदन करा गया आईसीआईसीआई बैंक के द्वारा, तो कोर्ट ने ये कहा कि आप वन टाइम सेटलमेंट कर लो, लेकिन यहाँ जो लेंडर्स है वो वन टाइम सेटलमेंट को जो है रिजेक्ट करते दिख रहे हैं। यहाँ मैं दिखाऊं, lender of Jaiprakash associates limited have rejected the revise one time settlement offer by the company. I ICICI bank on behalf of the lender inform the NCLT Wednesday about their decision. Senior advocate जो संजीव सेन हैं वो आईसीआईसीआई बैंक को रिप्रेजेंट कर रहे हैं और the lender have rejected the OTS. OTS that means कि one time settlement. NCLT had asked Jaiprakash Associates Limited to improve its original OTS, following which Jaiprakash Associates Limited enhanced its upfront payment 200 crore से अपफ्रंट पेमेंट बढ़ा करके 500 करोड़ कर दिया कोर्ट के कहने पे कि भाई तुम अपना ओटीएस थोड़ा बढ़ाओ। लेकिन यहाँ देखेंगे the debt ridden construction and infrastructure company also offered to pay an additional 150 crore in 12 week as part of the revise OTS. जो पहला ओटीएस वन टाइम सेटलमेंट थे उसके रिवाइज के बाद पहला तो 500 करोड़ बढ़ा दिया 200 करोड़ से, और उसके अलावा कहा है कि विद इन 12 वीक हम जो है 12 वीक दैट मीन्स कि लगभग लगभग 2 महीना हम जो है 150 करोड़ एडिशनल देंगे। Besides assuring the lender had, uh, that the entire proceeds from the sale of its cement business would go to them, कि सीमेंट्स बिजनेस को जो मैं बेचूँगा वो सारा पैसा आपके पास जाएगा। Under the original OTS dated, uh, 29th May, the company has offered 200 crore upfront payment and proposed to pay remaining 16,000 crore within 18th week from the date of acceptance of OTS. लेकिन इस समय 200 को बढ़ा करके 500 और बाकी 12 वीक में 150 करोड़। तो ET earlier reported that it could be a tall task for uh, JP Associates creditor to recover their debt as proposal guarantee given by the promoter of the company are insufficient to cover its liability. The proposed guarantee amount to 800 crore is lower than 2% of group. मतलब वही है कि बात अभी फंसते हुए दिख रहा है। टेक्निकली ट्रेंड तो वीक है ही, यहाँ देखेंगे तो 61 लाख का वॉल्यूम है और बिल्कुल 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 मैं निगेटिव हूँ और हो सकता है कि ये एट द टाइम पे जीरो जाते हुए दिखे। बिल्कुल ये बहुत बड़ा रिस्क है। ऐसे स्टॉक में ऑलरेडी इन्वेस्टेड है तो ठीक है, लेकिन fresh buying I don't think so कि आपको करने चाहिए।